Hello everyone, कैसे हैं आप लो? I hope कि आप लो बहुत ही अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे तो आज हम देखने वाले हैं Class 12 English में Poetry का Chapter No.4 का Objective Question जिसका नाम है Ode to Autumn तो चलिए सुरो करते हैं Question No.1 में है कि Desk died of tuber closest at the age of 26 यानि किसकी मिर्टू tuber closest के कारण 26 साल के उमर में हो गई तो ये भी हमें Chapter का सुरू में ही बताया गया है कि इस Chapter के जो लेखक हैं जिनका नाम है John Kids उनकी मिर्टू 26 साल के उमर में tuber closest यानि TB के कारण हो गई इसलिए इसका Correct answer हो जाएगा Option No.A John Kids तो इस पे लगाते हैं टीक और चलते हैं अगले सवाल के तरफ Question No.2 में है कि Who has composed the poem Ode to Autumn यानि यह जो कभीता है जिसका नाम है Ode to Autumn इसको किस ने लिखा है तो ये भी हमें पता है कि इस कभीता को John Kids ने लिखा है इसलिए Option A, Kids इसका Correct answer हो जाएगा तो इस पे लगाते हैं टीक और चलते हैं अगले सवाल के तरफ Question No.3 में है कि Ode to Autumn is written in Das यानि यह जो कभीता है जिसका नाम है Ode to Autumn उसको कब लिखा गया था तो ये भी हमें चेप्टर के सुरात में ही बताया गया है कि इस कभीता को जिसका नाम है Ode to Autumn इसको सितंबर 1819 में लिखा गया था इसलिए Option B, September 1819 इसका Correct answer हो जाएगा तो इस पे लगाते हैं टीक और चलते हैं अगले सवाल के तरफ Question No.4 में है कि Ode to Autumn is Das या जो कभीता है जिसका नाम है Ode to Autumn या किस परकार का कभीता है तो जैसा कि आप नाम में ही देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है Ode इसलिए या जो कभीता है वो एक परकार का Ode है इसलिए हम कहा सकते हैं कि Option C, An Ode इसका Correct answer हो जाएगा तो इस पे लगाते हैं टीक और चलते हैं अगले सवाल के तरफ अगर आपको यह पता करना है कि कौन सा कभीता किस परकार का है क्या वो एक Lyric है या Ode है या फिर Sonate है या फिर Ballad है तो इसके लिए हमने एक वीडियो को Already ही बना रखा है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वहाँ से आप जाकरके आप उस वीडियो को देख सकते हैं और याद कर सकते हैं कि कौन सा कभीता किस परकार का है तो चलते हैं अगले सवाल के तरफ Question 5 में है कि In Ode to Autumn, Kids deals with Das in Detail यानि यह जो चैप्टर है जिसका नाम है Ode to Autumn इसके जो लेखक है जिनका नाम है John Kids वो किस सीज के बारे में डिटेल में बताते हैं तो जब आप यह चैप्टर पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पे John Kids ने Autumn Season के बारे में यानि पतज़र के मौसम के बारे में पूरा डिटेल में बताया है इसलिए इसका correct answer हो जाएगा Option D, Autumn तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल के तरफ Question 6 में है कि Ode to Autumn Consist of Das यानि यह जो कभीता है जिसका नाम है Ode to Autumn इसमें कितनी एस्टेंजा है तो जब आप यह चैप्टर पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा इस कभीता में तीन एस्टेंजा है और हर एक एस्टेंजा में 11-11 लाइन्स दिये गए हैं इसलिए हम कह सकते हैं कि Option B, 3 एस्टेंजा इसका correct answer हो जाएगा तो इस पे लगाते हैं टीक और चलते हैं अगले सवाल के तरफ Question No.7 ने पूछा गया है कि The Theme of Autumn is Tass यानि जो पतज़र का मौसम होता है उसका में मकसद क्या होता है तो जब आप यह चैप्टर पढ़ेंगे तो चैप्टर के सुरात में ही बताया गया है कि Autumn का जो Theme है यानि उसका मकसद है वह है Fulfillment और Maturity यानि पेंड से पूराने पत्ते जढ़ जाते हैं और नयने पत्ते और उस पे फूल आ जाती है और पेंड जो है वो पूरे तरीके से फल से लद जाता है इसलिए हम कहा सकते हैं कि इसका correct answer हो जागा Option No.C Fulfillment या Maturity तो इस पें लगाते हैं टीक और चलते हैं अगले सवाल के तरफ Question No.8 में है कि Kids was Das Poet तो ये भी यमें Chapter के Introduction में ही बताया गया है कि John Kids जो है वह एक परकार के Romantic Poet थें इसलिए Option A और Romantic Poet इसका correct answer हो जाएगा तो इस पें लगाते हैं टीक और चलते हैं अगले सवाल के तरफ Question No.9 में है कि Who called Ode to Autumn Kids more satisfying of all the Odes यानि कौन ऐसे कभी हैं जो कि कहते हैं कि John Kids के दुआरा जो लिखा गया Poem है जिसका नाम है Ode to Autumn ये तमाम Odes में से सबसे satisfying यानि संतुष्ट करने वाली कभीता है तो हाला कि ये chapter में तो हमें नहीं बताया गया है लेकिन इसको आप याद कर लेंगे कि Arthur Compton Ricketts वो कहते हैं कि John Kids के दुआरा लिखा गया या जो Poem है जिसका नाम है Ode to Autumn ये तमाम लिखी गए Odes में से सबसे ज़्यादा satisfying है यानि सबसे ज़्यादा अच्छी Poem है इसलिए इसका correct answer हो जाएगा option number D तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल के तरफ question number 10 में है कि each estange of Ode to Autumn consists das तो ये हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि Ode to Autumn में 3 estange है और हर एक estange में 11-11 lines दे रखे हैं इसलिए option A 11 lines इसका correct answer हो जाएगा तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल के तरफ question number 11 में है कि who has been personified in Ode to Autumn यानि यह जो कभीता है जिसका नामे Ode to Autumn इसमें किसको personified किया गया है यानि किसको सजी वर्स्तू से compare किया गया है तुलना किया गया है तो हम आपको बता दें कि इस sector में जिसका नामे Ode to Autumn इसमें Autumn Season को यानि पदज़ड के मौसम को personified किया गया है यानि उसकी तुलना एक सजी वस्तू से किया गया है और उसको जीता जाकता और बोलता हुआ दिखाया गया है इसलिए option B autumn इसका correct answer हो जाएगा तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल के तरफ अब देखी यहाँ पे जो word यूज हुआ है personified यह personification से निकल के आया है जिसका मतलब होता है कि किसी भी निजी वस्तू को सजी वस्तू की तरह दिखाना जैसे पेंड का बोलना पेंड का चलना यह एक परकार का personification है जहाँ पेंड को सजी वस्तू से compare किया जाता है सजी वस्तू की तरह दिखाया जाता है तो अब चलते हैं अगले सवाल के तरफ Question number 12 में है कि John Kitts has written a poem Daz यानि John Kitts ने कौन सी कभीता को लिखा है तो ये भी ये में chapter के सुबात में ही बताया गया है कि John Kitts ने poem number 4 जिसका नामे ode to autumn उसको लिखा है इसलिए option भी इसका correct answer हो जाएगा तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल के तरफ Question number 13 में है कि the band with apples the most cottage tree is from death यानि यह जो line है जहाँ पर autumn season यानि पज़र का मौसम जो है वो सूरे से कहता है कि चलो इस सेव के पेड़े को जिस पे बहुत सारी मौसस लगी हुई है यानि काही लगी हुई है इनको हम लोग फल से इतना भर देते हैं कि यह जुक जाए या जो line है वो किस chapter से लिया गया है तो जैसा कि आपे screen पे देख सकते हैं कि यह जो line है वो poem no.4 जिसका नाम है ode to autumn उससे लिया गया है इसलिए option भी इसका correct answer हो जाएगा तो इस पे लगाते हैं टीक और चलते हैं अंगले सवाल के तरफ question number 14 में है कि conspiring with him how to load and place is taken from death यानि यह जो line है जहाँ पे autumn season यानि पज़र का मौसम जो है वो सूर से conspiring कर रहा है यानि साजिस कर रहा है कि चलो इन पेड़ों को हम दोग full और full से पूरी तरीके से भर देते हैं लोड कर देते हैं यह जो line है वो किस chapter से लिया गया है तो आप screen पे देख सकते हैं कि यह जो line है वो poem no.4 जिसका नाम है ode to autumn उससे लिया गया है इसलिए option A ode to autumn इसका correct answer हो जाएगा तो इस पे लगाते हैं टीक और चलते हैं अगले सवाल के तरफ question number 15 में है कि dash was a great lover of nature यानि कौन ऐसे कभी हैं जिनको nature से यानि प्रकृती से बहुत ही ज़्यादा लगा हो था तो ये भी हमें chapter के सुबात में ही बताया गया है कि john kids को nature से बहुत ही ज़्यादा लगा हो था इसलिए उन्होंने autumn season के उपर यानि पज़ड के उपर एक पूरी की पूरी कभीता ही लिख दी इसलिए option A john kids इसका correct answer हो जाएगा तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल के तरफ question number 16 में है कि in dance new leaves and fruit come out on trees यानि किस मौसम में पेड़ पे नएने पतियां और फल आते हैं तो ये भी हमें पता है कि autumn season में यानि पज़ड के मौसम में जो पूराने पते होते हैं वो पेड़ से तूट करके हट जाते हैं और पेड़ पे नएने पते आने सुरू हो जाते हैं और पेड़ जो है वो फल और फूल से भरना सुरू हो जाता है इसलिए हम कह सकते हैं कि option B autumn इसका correct answer हो जाएगा तो इसपे लगाते हैं टीक और चलते हैं अगले सवाल के तरफ यानि यह जो line है जहाँ पे लिखा गया कि यह line किस chapter से लिया गया है तो जैसा कि आपे screen पे देख सकते हैं कि यह जो line है वो poem number 4 जिसका नाम है dash यानि यह जो line है जहाँ पे autumn को season of mist कहा गया है यानि धूंद यानि धूंगे का मौसम कहा गया है and male of fruitfulness यानि एक ऐसा मौसम कहा गया है जिसमें पेड़ों पे बहुत ही मीठे-मीठे और मधूर-मधूर फल और फूल खिल जाते हैं यह जो line है वो किस लेखक के द्वारा लिखा गया है तो हमें यह पता है कि यह जो line है वो poem number 4 जिसका नाम है order to autumn से लिया गया है और यह जो chapter है वो john kitts के द्वारा लिखा गया है इसलिए option D john kitts इसका correct answer हो जाएगा तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ question number 19 में है कि thou watchest the last oozing hours by hours each from Daz यह जो line है जिसमें लिखा गया कि thou watchest the last oozing hours by hours यह किस chapter से लिया गया है जैसा कि आप अपने screen पे देख सकते हैं कि यह जो line है वो poem number 4 जिसका नाम है order to autumn से लिया गया है इसलिए इसका correct answer हो जाएगा option number C order to autumn तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ question mark 20 में है कि who sits carelessly on the granary floor in order to autumn यह जो poem है जिसका नाम है order to autumn इसमें अनाजों से भरी वी जमीन पे कौन बैठता है तो यह भी हमें chapter में बताया गया है कि जो महिलाएं हैं वो अनाजों से भरी वी जमीन पे carelessly यानि निफिक रहोके यानि चिंता रहित होकर करके बैठती हैं इसलिए इसका correct answer हो जाएगा option number D woman तो इस पे लगाते हैं टिक तो यहाँ पे होता है आपका chapter समाप